तो दोस्तों, अगर आप भी CSC सेंटर लेना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होता है, आप सभी को CSC के लिए अप्लाई करना होता है। CSC का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको सबसे पहले register dot C S C dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट जब आप ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद CSC का जो मेन वेबसाइट है यानी जो रजिस्ट्रेशन का पोर्टल है CSC Apply करने के लिए, वो खुल जाता है।
जाता है।
उसके बाद यहाँ पे V L E registration, rural entrepreneurship, view credential, track application, ये सारे ऑप्शंस आपको शो करते हैं।
उसके बाद
वी एल ई रजिस्ट्रेशन पहला नंबर है, यानी रजिस्ट्रेशन अगर आप करना चाहते हैं तो वी एल ई रजिस्ट्रेशन पर नीचे क्लिक here पर आपको सिंपली क्लिक करना होगा। रूरल एंटरप्रेन्योरशिप में है कि जो भी आप वी एल ई बन चुके हैं उनके लिए है। आगे व्यू क्रेडेंशियल, अगर आपने CSC के लिए अप्लाई कर दिया है, आप क्रेडेंशियल देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, नीचे click here to view your credential पर। ट्रैक एप्लीकेशन पर अगर आपने CSC के लिए अप्लाई कर दिया है, एप्लीकेशन अपना देखना चाहते हैं, स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो क्लिक here पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। तो दोस्तों, आप सभी को जानकारी हो या ना हो, लेकिन मैं आप सभी के लिए वीडियो बना रहा हूं ताकि आप सभी अगर CSC के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या-क्या ज़रूरी दस्तावेज हैं या क्या-क्या आपको चाहिए, वो चीज़ें आप पहले से कंप्लीट कर लें।
कर लें।
तो यहाँ पे अगर आप यहाँ से भी क्लिक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ आपको home, apply, my account, tools, facts ये सब ऑप्शन भी शो करेंगे, तो चाहें तो आप अप्लाई पर भी आप क्लिक कर सकते हैं।
तो यहाँ पे अगर
जैसे ही दोस्तों अप्लाई पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये चार ऑप्शन शो करेंगे। तो चार ऑप्शन शो करेंगे, आपका पहला नंबर न्यू रजिस्ट्रेशन, दूसरा है स्टेटस चेक, तीसरा है अपडेट यू I D token, चौथा नंबर है tec certificate. तो जब पहला नंबर आप क्लिक करेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो आपके सामने वेबसाइट तो खुल जाएगी। इस तरह करके रजिस्ट्रेशन के लिए आप किस टाइप का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, C S C V L E के लिए, एस एच जी के लिए, एफ पी ओ के लिए, प्राइवेट बैंकिंग के लिए, एफ पी एस, इस तरह करके बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे जाएंगे।
टाइप का रजिस्ट्रेशन।
तो C S C V L E अगर आप बनना चाहते हैं तो जैसे ही आप C S C V L E पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने tec certificate नंबर का एक ऑप्शन शो करेगा जो आपको फिल करना होगा। तो दोस्तों, अगर आप CSC के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको tec का सर्टिफिकेट नंबर प्राप्त करना होगा। तो tec का सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना होगा, tec का रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो tec का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई बटन पर सिंपली क्लिक करना होगा और सबसे नीचे एक ऑप्शन होगा tec certificate. ये tec certificate tele entrepreneur course होता है जो C S C V L E बनने के लिए एक ज़रूरी सर्टिफिकेट होता है। ये सर्टिफिकेट जब तक आप पास नहीं कर पाएंगे, प्राप्त नहीं करेंगे, तो आप CSC के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो आपको tec certificate पर सिंपली क्लिक कर देना होगा। जैसे ही दोस्तों tec certificate पर आप क्लिक करेंगे तो tec की जो ऑफिशियल वेबसाइट है C S C एंटरप्रेन्योर की, वो ओपन हो जाएगी। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, लॉगिन विद अस पर सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा तो उस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे ही दोस्तों आप क्लिक कर देंगे तो आपके सामने वेबसाइट का इंटरफेस आगे बढ़ जाएगा, यानी आपके सामने लॉगिन टू पोर्टल का एक ऑप्शन शो करेगा। इतना करने के बाद यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन होंगे, टेली सेंटर एंटरप्रेन्योर कोर्स यानी टेक, यहाँ पे अगर आपके पास CSC ID पहले से है उनके लिए है, लेकिन आपके पास CSC ID नहीं है तभी आप यहाँ आए हैं तो उसके लिए आपको क्या करना हो, CCE certificate course in entrepreneurship, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन का एक बटन होगा, इस रजिस्ट्रेशन बटन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने रजिस्टर न्यू यूजर का एक फॉर्म खुलेगा। इस फॉर्म को आपको पूरा भरना होगा। फॉर्म भरने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, गवर्नमेंट आईडी होनी चाहिए, यानी आधार कार्ड होना चाहिए। यहाँ पे आप आधार के हिसाब से नेम भरेंगे, मोबाइल नंबर देंगे, email ID, father's name, state कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं, डिस्ट्रिक्ट आपका क्या है, जेंडर आपका क्या है आईडी के अकॉर्डिंग, डीओबी आईडी के अकॉर्डिंग क्या है, एड्रेस, फोटो एंड कैप्चा भरने के बाद आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक करना होगा। दोस्तों ये सारी डिटेल्स आप फिल कर लेंगे, उसके बाद आपके मोबाइल में ईमेल में आपका आईडी और पासवर्ड आ जाएगा। आईडी पासवर्ड आने के बाद अब आपको क्या करना है, आईडी पासवर्ड दोस्तों जैसे ही आपके मोबाइल में आ जाएगा तो आप लॉगिन विद अस पर सिंपली क्लिक कर देंगे। लॉगिन विद अस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो लॉगिन पोर्टल वही जो पहले शो किया था बाद में बैक होके आ जाएगा। अब यहाँ पे लॉगिन बटन के एक ऑप्शन आएगा, इस पर लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने लॉगिन यूजर का एक बॉक्स आएगा। यहाँ पे आप अपनी क्रेडेंशियल डालेंगे, जो यूजर नेम और जो पासवर्ड आपका आया हो, क्योंकि मेरे पास आईडी पासवर्ड आया है तो इसी तरह आपके पास आएगा। और जैसे ही आपका ये फिल करेंगे उसके बाद आप लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। अब लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपका जो टेक का डैशबोर्ड है आपके नाम का, यानी आपकी आईडी और पासवर्ड का, वो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे तीन ऑप्शन शो करेंगे, डैशबोर्ड, लर्निंग, असेसमेंट। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस टेक का कोर्स कंप्लीट करने के लिए लर्निंग पर क्लिक करना होगा और इस टेक के लिए आपको लर्निंग में ये जो मॉड्यूल होंगे ये 10 मॉड्यूल आपको मिलेंगे। तो जो ये मॉड्यूल हैं आप 10 नंबर के, ये सारे मॉड्यूल्स के मटेरियल जो हैं आपको यहाँ पे पीडीएफ भी मिल जाएगी और आप इसकी वीडियोज भी देख सकेंगे। वीडियो के माध्यम से भी देख के सारे मॉड्यूल कंप्लीट कर पाएंगे और पीडीएफ भी आप पढ़ के दे सकते हैं। मॉड्यूल कंप्लीट करने के बाद ये सारे आप पढ़ेंगे, और दोस्तों ये टेक के जो मॉड्यूल्स हैं हम इसकी वीडियोज अपने चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा देंगे पार्ट वाइज, यानी मॉड्यूल के नेम के हिसाब से। अब अगली वीडियो आएगी और मॉड्यूल के हिसाब से पहला मॉड्यूल इंटरप्रेन्योरशिप का वीडियो उसकी आपको मिल जाएगी हिंदी में। उसके बाद आपको जैसे ही आप ये सब देख लेंगे तो आप लर्निंग के लिए, लर्निंग करने के बाद आप असेसमेंट पर क्लिक करेंगे। असेसमेंट आपको अब आपको जो सारे आपने दस मॉड्यूल कंप्लीट किए हैं उन मॉड्यूल के बाद आपको क्या करना है, उन्हीं मॉड्यूल्स के आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो सारे क्वेश्चन के आंसर देंगे तो आप इसी तरह ये क्वेश्चन शो करेंगे और यहाँ पे आपको आ, क्वेश्चन पर क्लिक करके आप उन्हीं सभी के दस-दस क्वेश्चन आप कंप्लीट करेंगे। प्रत्येक मॉड्यूल में आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे। दस क्वेश्चन आपको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद उनके आंसर्स देने हैं। आपके यहाँ पे मार्क्स शो करेंगे जैसे इसमें शो कर रहे हैं। ये सारे मॉड्यूल आपको कंप्लीट करने हैं। जैसे ही आप कंप्लीट कर देंगे उसके बाद आपका ये टेक एग्जाम का ऑप्शन शो करेगा। ये सारा कंप्लीट होने के बाद, ये पूरे दस मॉड्यूल कंप्लीट होने के बाद आपका टेक का एग्ज़ाम जो फाइनल एग्ज़ाम है सर्टिफिकेट के लिए वो आपको देना पड़ेगा, तब आपका सर्टिफिकेट तैयार होगा। तो आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि आप सभी इसके जो लर्निंग के मॉड्यूल पड़े हुए हैं इन मॉड्यूल्स की सभी वीडियोस देख लीजिए और पीडीएफ भी आप देख लीजिए, तो आप ये असेसमेंट सारे बिल्कुल आसानी से कंप्लीट कर पाएंगे। उसके बाद जब अगर आप ये सारे असेसमेंट कंप्लीट कर लेंगे मॉड्यूल पढ़ के, उसके बाद ये पूरे दस मॉड्यूल के क्वेश्चन मिला के यहीं पे आपको पचास क्वेश्चनों का एक फाइनल एग्ज़ाम होगा, वो एग्ज़ाम आपको देना है। एग्ज़ाम देने के बाद आप एग्ज़ाम का जो सबमिट कर देंगे फाइनल, उसके बाद आपका सर्टिफिकेट उसी दौरान आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था आप सभी के लिए TEC certificate प्राप्त करने का आसान सा तरीका। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।